हेलो फ्रेंड्स, जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो इंजेक्शन दिख रहा है DCR यानी स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन Dicrysticin-DS, इस इंजेक्शन के बारे में आज आपको मैं डिटेल से बताऊंगा कि ये इंजेक्शन आपके पशु में क्या काम करता है। वैसे पेनिसिलिन जो इंजेक्शन आता है फोर्टिफाइड प्रोकेन पेनिसिलिन, उस इंजेक्शन के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल से वीडियो बनी हुई है। और बहुत इस प्रकार के मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि सर आप स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन यानी DCR के बारे में हमें डिटेल से बताएं, ये पशु में किन रोगों में काम करता है, छोटे पशु में इसकी कितनी डोज देनी चाहिए, बड़े पशु में कितनी डोज देनी चाहिए, किस रोग के अंदर सबसे ज़्यादा इसका बेनिफिट होता है और इसके क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं पशु में, ये सेफ है या नहीं। यानी आज आपको इस DCR के बारे में डिटेल से बताया जाएगा। वीडियो लंबी भी होगी लेकिन वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना, क्योंकि किसी भी प्रकार के यदि आपके इंजेक्शन के बारे में यदि प्रॉपर नॉलेज लेना चाहते हो तो वीडियो को पूरी देखा करें, तभी आपको प्रॉपर नॉलेज मिल पाएगा। देखो ये क्या है कि एक नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होती है जो स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन है। ये जो क्या है कि आपके पशु में जिस प्रकार से यदि ग्राम पॉजिटिव जो बैक्टीरिया हैं उन पर काम करती है। ये एक ओल्ड जो एंटीबायोटिक है, जो ये आपको दिख रहा है कि एक सफ़ेद पाउडर के रूप में, ये सफ़ेद पाउडर के रूप में किस लिए पाउडर के रूप में होती है। जो ये एंटीबायोटिक है ये बहुत ही अच्छी एंटीबायोटिक है जो पेनिसिलिन ग्रुप के अंदर होती है। देखो ये एंटीबायोटिक आपके पशु में किन किन रोगों में काम करती है, ज़्यादातर इस एंटीबायोटिक को किन रोगों के अंतर्गत उपयोग में लिया जाता है। यदि आपके पशु में यदि मेस्टाइटिस यदि थनैला रोग हो गया तो आप इस एंटीबायोटिक का प्रयोग किया जाता है। किसी भी पशु में यदि एक्यूट स्टेज में मेस्टाइटिस हो तभी इसका अच्छा रिजल्ट आपको मिलता है। क्रोनिक स्टेज में या लंबे समय तक फाइब्रोसिस या अदर जो स्टेज यदि आपके पशु में हो गई है मेस्टाइटिस की, तो उसमें आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलने वाला नहीं है जितना आपको शुरुआती स्टेज में आपके पशु में ये एंटीबायोटिक है ये अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देती है। साथ ही साथ ये टिटनस और लोकजा, यानी यदि आपके पशु में टिटनस हो जाए, अब टिटनस के क्या सिम्टम्स हैं, लोकजा यदि आपके पशुओं का जबड़ा है वो बंद हो जाए, खुल नहीं रहा है, तो उस स्थिति में भी इस एंटीबायोटिक का प्रयोग किया जाता है। वैसे टिटनस के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, इसके क्या सिम्टम्स हैं, क्या कारण है, क्या इलाज करना चाहिए, कैसे वैक्सीनेशन करवाना चाहिए। यानी टिटनस के अंतर्गत और कोई एंटीबायोटिक काम नहीं करती है, सिर्फ और सिर्फ जो स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन या fortified procaine penicillin, penicillin group की जो ये एंटीबायोटिक है, यही एंटीबायोटिक आपके पशु में टिटनस या लोकजा पशु में ही काम करती हैं। इसी तरह यदि आपके पशु में जैसे एंथ्रेक्स हो गया है, एंथ्रेक्स डिजीज़ यदि आपके पशु में हो जाती है, एंथ्रेक्स के बारे में यदि आपको वीडियो चाहिए तो मैं वीडियो ला करके दे दूंगा, लेकिन उस डिजीज़ के अंदर भी इस एंटीबायोटिक का बहुत प्रयोग किया जाता है। एक स्ट्रेंगल रोग होता है, घोड़ों का रोग, उसके अंदर भी इस एंटीबायोटिक होती है, जो ये एंटीबायोटिक, इस एंटीबायोटिक का प्रयोग किया जाता है।
और साथ ही साथ यदि आपके पशु में जिस प्रकार से एक्टिनोमाइकोसिस हो गया है, जिसके अंदर एक्टिनोमाइकोसिस Disease के अंतर्गत यदि आपके पशुओं की जीभ हार्ड हो गई है, चाहे गाय हो, भैंस हो, चाहे भेड़ हो, कठोर हो गई है, तो उसके अंदर भी इस Antibiotic का प्रयोग कराया जाता है। एक है यदि आपके पशु में जिस प्रकार से यदि खूनी दस्त हो रहे हैं, छोटे जैसे बछड़े हैं या आपके बकरियां हैं, उसमें यदि दस्त हो रहे हैं तो भी आप इस Antibiotic का प्रयोग किया जाता है, यानी दस्त के अंदर भी इस Antibiotic का अच्छा रिजल्ट है। साथ ही साथ यदि आपके पशु में किसी भी तरह का यदि घाव हो गया शरीर पर, पशु में कहीं पर भी घाव हो, चाहे किसी भी स्थिति में घाव हो, चाहे चोट लग करके घाव हुआ हो या पुराना घाव हो, या आपके पशु में किसी कारण यदि कीड़े पड़ गए हैं किसी में मक्खी बैठने से, उसकी वजह से यदि घाव हो गया है तो उस घाव को भराने के लिए जो Antibiotic होती है वह ये Strepto-Penicillin यानी DCR का प्रयोग किया जाता है। उसमें भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है यदि आपके पशु में इस तरह की यदि दिक्कत है तो, किसी भी तरह का यदि आपके पशु में घाव हो गया है तो। यदि आपके पशुओं को यदि बुखार हो गई है, खांसी हो रही है, जुकाम है, ये तो भी यदि आपके पशु में इस तरह का यदि तीनों प्रकार के यदि सिम्टम्स यदि आपके पशु में हैं तो भी आप जो ये Antibiotic आती है, इस Antibiotic का प्रयोग उन पशुओं में किया जाता है जिन पशुओं के अंतर्गत इस तरह की दिक्कत हो, यानी वायरल फीवर हो जाए या बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाए तो भी इस Antibiotic का प्रयोग किया जाता है। देखो अब ये इस Antibiotic की जो डोज क्या होती है, कितनी डोज देनी चाहिए। यदि मैं डोज बताऊं तो क्योंकि ये लंबे समय से Antibiotic पशु में दी जा रही है, तो लंबे समय से यदि इन पशुओं की दी जा रही है तो इसकी डोज भी अब थोड़ी हाई होने लग गई है। जिस प्रकार से यदि छोटे साइज के यदि पशु हैं जिनका बॉडी वेट 100 केजी से लेकर के 200-300 केजी तक है, तो आप इसमें DCR जो ये 2.5 ग्राम में आता है ये प्रयोग किया जाता है। जिन पशुओं का बॉडी वेट ठीक है, 250-300 केजी से ऊपर है यानी ज़्यादा है, तो आपको जो ये 5 ग्राम आता है DCR, इसका प्रयोग किया जाता है जो बड़े पशु हैं उसके अंतर्गत। यानी छोटे पशुओं में ढाई ग्राम, ढाई ग्राम प्रयोग कर सकते हैं। यदि आप भेड़ बकरियों में यदि प्रयोग करना चाहते हैं तो इस इंजेक्शन जो ढाई ग्राम होता है इसकी आप 2 से 3 डोज, जिन बकरियों का बॉडी वेट 3 केजी होता है तो 3 डोज आप इसकी बना सकते हैं। एक इंजेक्शन जो 2.5 ग्राम का आता है इसकी डोज आप 3 बकरियों में बना सकते हैं। यदि ज़्यादा तकलीफ है, यदि आपके पशु में ज़्यादा इन्फेक्शन है तो आप इसकी 2 डोज बनवा सकते हैं। देखो ये किसके अंदर घोला जाता है ये पाउडर। यदि आपको यदि ज़रूरत है तो इसके अंदर डिस्टिल वाटर होता है उसके साथ भी आप इसको घोल सकते हैं। और साथ ही साथ यदि आप जिस तरह से डिस्टिल वाटर आता है इसके साथ भी घोल करके आप दे सकते हैं, अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और साथ साथ यदि आपके पास ये डिस्टिल वाटर भी नहीं मिले तो आप जो एविल इंजेक्शन आता है फिनेरमाइन मेलेट, इस ये इंजेक्शन लेकर के आप 10 एम एल लेकर के आप भी आप इसको घोल सकते हैं। यानी एविल इंजेक्शन से भी आप इस पाउडर को घोल सकते हैं। साथ ही साथ आप इसको जिस प्रकार से CPM आता है, जिस प्रकार से कैडिस्टिन है, क्लोरफेनिरामाइन मेलेट, वैसे क्लोरफेनिरामाइन मेलेट के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जाकर के देख सकते हैं कि इंजेक्शन आपके पशु में क्या काम करता है। एविल के बारे में भी वीडियो बनी हुई है, वो भी आप जा कर के देख सकते हैं। ये भी आप उन जैसे जिस प्रकार से अढ़ाई ग्राम है तो इसके अंदर छः से आठ एम एल आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। यदि पाँच ग्राम को घोलना है तो आप दस से बारह एम एल जो ये कैडिस्टिन है CPM, इसका प्रयोग किया जा सकता है। देखो ये इंजेक्शन जो एंटीबायोटिक होती है, ये एंटीबायोटिक आपके पशु में साइड इफेक्ट के तौर पर रिएक्शन भी कर सकती है। इस एंटीबायोटिक से आपके पशु को रिएक्शन हो सकता है, रिएक्शन से आपके पशु क्या है कि शरीर पर लाल लाल चकत्ते हो सकते हैं, खुजली हो सकती है, आपका पशु उठना बैठना स्टार्ट हो सकता है, नाक से पानी आ सकता है इस इंजेक्शन से। तो आपको क्या करना है, जब भी यदि आपको स्ट्रेप्टोपेनिसिलिन, यदि आप पेनिसिलिन ग्रुप की कोई भी एंटीबायोटिक यदि इंजेक्शन प्रयोग कर रहे हैं तो उनके साथ आप जो ये कैडिस्टिन इंजेक्शन या एविल इंजेक्शन का प्रयोग उन पशुओं में ज़रूर करें। इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। इसलिए मैं कहता हूं कि वीडियो कभी स्किप करके मैं देखा करें, आपको बहुत ही अच्छा नॉलेज आपको मिलता है। तो रिएक्शन भी आपके पशु में हो सकता है। रही बात ये आपके पशु में, ये ज़रूरी नहीं कि सभी पशु में यदि आप जो ये क्लोरफेनिरामाइन मेलेट एविल इंजेक्शन साथ में प्रयोग करेंगे तो नहीं होगा। और आपके पशु में यदि प्रेग्नेंट पशु हैं तो उनको दे सकते हैं, प्रेगनेंसी सेफ है। वैसे ये किस किस में उपलब्ध होता है, जिस प्रकार से DCR ये ढाई ग्राम है, ढाई ग्राम के अंतर्गत उपलब्ध होता है, जिसके ढाई ग्राम की एम आर पी अब लगभग 58 के लगभग आ चुकी है। और ये पाँच ग्राम के अंतर्गत होता है, जिसके एम आर पी सौ रुपये के लगभग आती है। यानी ढाई ग्राम और पाँच ग्राम के अंदर आपको ये जाइडस कंपनी का है, कहीं पर भी आपको ये मिल जाएगा। तो इस तरह से आप इनका प्रयोग करवा सकते हैं, प्रेगनेंसी सेफ भी है। जितनी मैंने आपको ये डिजीज़ बताई है उन सभी डिजीज़ में आप इस एंटीबायोटिक का प्रयोग शुरुआती स्तर पर कर सकते हैं और लगातार इस एंटीबायोटिक का प्रयोग आप एक दिन से लेकर के पाँच दिन तक उन पशुओं को दी जा सकती है यदि आपके पशु में इस प्रकार की तकलीफ है तो। यदि जो जितनी मैंने डिजीज़ बताई है एक दिन से ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा है तो दूसरे, तीसरे, चौथे, पाँचवें दिन लगातार आप इसका प्रयोग करवा सकते हैं। रही बात जितनी भी मैं एंटीबायोटिक और जितने भी इंजेक्शन बताता हूँ वो सिर्फ पशु चिकित्सक के द्वारा ही आपको लगवाने हैं। यदि आपको DCR Strepto-Penicillin के बारे में यदि मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना उसके शेयर करें। एक और बताना चाहता हूँ कि ये इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ इंट्रामस्कुलर ही आपको ये इंजेक्शन लगवाना है, न कि आपको सबकट व इंट्रावेनस। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि ये इंजेक्शन है आपके पशुओं में इंट्रामस्कुलर ही दिया जाएगा। रही बात, जब भी यदि आप उन पशुओं को यदि ये इंजेक्शन लगाते हैं तो इसका असर दूध के अंदर बहत्तर घंटे तक यानी तीन दिन तक रहता है। देखो मैं हर बात बताता हूँ कि कौन से इंजेक्शन का असर पशु में कितने दिन रहता है, यानी बहत्तर घंटे तक इसका असर आपके पशु में रहता ही रहता है। तो आप इसका दूध का यदि प्रयोग कर रहे हैं तो अच्छे उबाल करके, यदि आपका पशु बीमार हो गया है उसके अंदर एंटीबायोटिक इंजेक्शन, यदि जब भी यदि आपका पशु बीमार होता है तो यदि उसका दूध यदि आप प्रयोग करते हैं तो आप गर्म करके ही आप प्रयोग करें, अच्छा ही आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा रहेगा। अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। वीडियो लंबी होती है, देखो मैं हर बात आपको सही तरीके से बताता हूँ। शेयर करें और यदि आपने अभी भी इस चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो जो नीचे लाल वाला बटन आपको दिख रहा है सब्सक्राइब वाला, उसको दबा लें। उसका कोई पैसा लगने वाला नहीं है, बट आपको बहुत ही अच्छी और प्रॉपर नॉलेज आपको आने वाले समय में इस चैनल पर ऐसे मिलती रहेंगी। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।